नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका MATH SIKHO चैनल पे। दोस्तों UPSI 2021 देखो 15 दिन की रणनीति इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि आपको क्या पढ़ना चाहिए। इस 15 दिनों में आपने बहुत सारी अपनी तैयारी की हुई है और सबका खिचड़ी बना हुआ होगा आपके शरीर पे, आपके माथे पे। आपको क्या करना है इस 15 दिनों में, मैं जो आपको यहाँ पर रिवीजन टेस्ट कराने वाला हूँ, जो कि आज का रिवीजन टेस्ट 1 है, आने वाले दिनों में 15 रिवीजन टेस्ट होगा और आपको सिर्फ यही क्वेश्चन पढ़ने हैं जो मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ। बस इतना ही पढ़ लोगे, आपका सिलेक्शन गारंटेड है, 100% आपका सिलेक्शन होने वाला है। और ये जो क्लासेज होने वाली है रोज़ दोपहर 12 बजे से होने वाली है, तो इस क्लास को मिस नहीं करना आप सभी को। तो UPSI 2021 के लिए, साथ ही साथ लेखपाल और कांस्टेबल के लिए भी ये सारे क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण रहेंगे। 15 दिन की है और 15 दिन का रिवीजन टेस्ट होगा रोज़ दोपहर 12 बजे। क्लास को मिस नहीं करना है। एक एक क्वेश्चन सारा का सारा आपका यूपीएससी से यूपीएसआई के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और यूपीएसआई के सिलेबस के अकॉर्डिंग यहाँ पे बताया गया है, ठीक है। तो टाइम वेस्ट ना करते हुए आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा और आपको क्या करना है, उस क्वेश्चन का आंसर नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताते रहना है, ठीक है। अगर आपका आंसर पता है तो, नहीं पता है तो जरूर बताएं फिर भी। चलिए, तो पहला क्वेश्चन आपके सामने जो दे दिया गया है कि हाल ही में बना the man who knew infinity, ठीक है, शीर्षक वाला जो चलचित्र किसके जीवन चित्र चरित्र पर आधारित है, ये आपको बताना है, ठीक है। आपको मिलता है 5 सेकेंड, इसका आंसर आप सभी को बताना है। तो इसका right answer option number A हो जाएगा। तो हाल ही में जो बना हुआ है वो एस रामानुजन, इनके चरित्र चित्रण पर बनाया हुआ है, जीवन चरित्र पर बनाया गया, उसका नाम जो है वो है the man who knew infinity, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखें, क्वेश्चन नंबर 2 क्या है क्वेश्चन देखिएगा। इसमें से आपको जो है आ, सही उत्तर चुनना है। तो पहले सूची 1 और सूची वो दो को देख लीजिए, ये नाम दिए गए हैं और यहाँ पे उनके, उनसे रिलेटेड जो है स्टडीज़ दिए गए हैं, किनसे वो संबंधित है। तो इसको आप अच्छे से देखेंगे, उसके बाद इसका आंसर जो आपको कमेंट करना है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहली बात जो देख लेंगे, अगर हम बात करते हैं तो इसके आंसर की, तो इसका आंसर जो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ए का 2 होगा, ठीक है। यानी पहले ये देख लीजिए, डॉक्टर राजा रमन्ना जो हैं किससे संबंधित है, उनके नाभिकीय भौतिकी से ये संबंधित है। साथ ही साथ जो डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन थे वो कृषि विज्ञान से रिलेटेड थे। अगर ये आपको 2 पॉइंट एक पॉइंट भी याद होगा तो आप ये कर सकते हैं, ठीक है। तो हो जाएगा 2 5 4 3, A B C D, clear है। अच्छा क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 3। आप सभी को ये वीडियो को लाइक कर देना है और रोज़ दोपहर 12 बजे, रोज़ दोपहर 12 बजे आपको ये क्लास लगानी है। ये रिवीजन टेस्ट हो रहा है, आपने जो भी पढ़ा उसका रिवीजन करना है और साथ ही साथ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही यहाँ पे सिर्फ बताया जाएगा, जो कि आपको यही पढ़ना होगा। निम्नलिखित वैज्ञानिकों में से कितने भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान दोनों विषयों में अनुसंधान किया है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 3। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, Jagdish Chandra Bose जो थे उन्होंने फिजिकल साइंस में भी और बायोलॉजी में भी बहुत ही अच्छा एक अनुसंधान किया है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, चलिए, निम्नलिखित युग्मों से कौन सा साधारण टॉर्च सेल के टर्मिनलों को बनाता है? ठीक है, तो ये जोड़ा बताया गया है, इसका आंसर क्या हो जाएगा बताइए।
इसका आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, जिंक और ये कार्बन जो है ये जोड़ा बनाता है, ठीक है, टर्मिनल को। अच्छा क्वेश्चन था, अगला क्वेश्चन देखेंगे। बताइए निम्नलिखित में से किसने नैनो टेक्नोलॉजी शब्द का प्रयोग किया और कब किया? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइए कब और किसने किया था। ऑप्शन इसका right answer option number B हो जाएगा। अगर आपको याद होगा तो 1974 में जो वर्ड आया था नैनो टेक्नोलॉजी, मतलब सूक्ष्म जो टेक्नोलॉजी है उसका यूज किया गया था 1974 में। अगर आपको डेट भी पता होगा तो आपको ये आंसर आना चाहिए। तो और किन्होंने किया था? नोरिया टानीगुची ने किया था 1974 में, ठीक है। तो यह क्वेश्चन जो है आपको लिख लेना है और इसका पीडीएफ भी आपको मिल जाएगा हमारे टेलीग्राम चैनल पे, या फिर नीचे जो व्हाट्सअप नंबर दिया गया है उस पर भी आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और पीडीएफ ले सकते हैं। क्वेश्चन क्या दिया है, कथनों पर विचार करना है। पहला कथन हम लोग ध्यान से देखेंगे, आधार कार्ड का प्रयोग नागरिकता या अधिवास के प्रमाण के रूप में किया जा सकता है, ठीक है। दूसरा जो कथन दिया है, एक बार जारी करने के पश्चात इस निर्गत करने वाला प्राधिकरण आधार संख्या को निष्क्रिय या लुप्त नहीं कर सकता। अब इसमें आपको बताना कौन सा सही है, दोनों में से कौन सा कथन सही है ये आपको बताना है। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले देखेंगे कि आधार कार्ड का प्रयोग नागरिकता या अधिवास के प्रमाण के रूप में किया जा सकता है, ठीक है। और यहाँ पे जो है एक बार तो ना, एक बार जारी करने के पश्चात इसे निर्गत करने वाला प्राधिकरण आधार संख्या को निष्क्रिय लुप्त नहीं कर सकता है। तो कौन सा सही है? तो ऑप्शन इसका डी हो जाएगा, ठीक है। ना तो एक और ना ही दो ये सही है हुआ, क्लियर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छः सात देखेंगे। जमर पानी किस राज्य में स्थित है? जमर पानी किस राज्य में स्थित है? देखिए तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, उड़ीसा में स्थित है। जमर पानी उड़ीसा राज्य में स्थित है, इंपॉर्टेंट है। और उड़ीसा से और एक चीज़ आपको याद आना चाहिए, मैंगनीज की बात याद आनी चाहिए, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर एट, हरिहर तथा बुक्का द्वारा विजयनगर साम्राज्य की नींव निम्नलिखित में से किसके शासनकाल में डाली गई थी? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम्स के लिए। चलिए बहुत बढ़िया, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, मोहम्मद बिन तुगलक द्वारा डाली गई थी। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और याद रखना, हरिहर तथा बुक्का द्वारा विजयनगर नगर साम्राज्य की नींव डाली गई थी, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और ये जो मोहम्मद बिन तुगलक की अगर बात करें तो इनका जो शासनकाल रहा वो कब से कब तक रहा? तो इनका शासनकाल रहा 1325 से लेके इक्यावन में, 1325 से लेके 1351 तक इनका जो है कार्यकाल रहा या शासनकाल रहा। और जो हरिहर है उन्होंने ये जो न्यू डाला गया था हरिहर तथा बुक्का पे, उन्होंने डाला था 1336 ईस्वी में, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको याद रखना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, हिमालय पर्वत के निम्नलिखित भागों का उत्तर से दक्षिण की ओर सही क्रम में कौन सा है आपको बताना है। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट, क्योंकि ये जो श्रेणी है ये आपको बहुत इंपॉर्टेंट पूछा जाता है। चलिए बताइए, तो नाइन का right answer option number D हो जाएगा। तो सबसे उत्तर से दक्षिण की ओर ध्यान से देखेंगे, उत्तर से दक्षिण मतलब नॉर्थ से साउथ की ओर जाने में सही क्रम देखिएगा, काराकोरम है, लद्दाख है, जास्कर और बृहद हिमालय है। बहुत इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना आपको, और दो कथन दिए गए और कौन सा सही नहीं है ध्यान दीजिएगा, कौन सा सही नहीं है ये पूछा गया आपके एग्जाम में। बताइए क्या हो जाएगा इसका आंसर?
तो देखिए पहले क्वेश्चन हम लोग पढ़ेंगे, दोनों लाइन पढ़ेंगे, दो दो जो कथन दिया है क्या क्या पढ़ा हुआ है कि अंगद ने गुरुमुखी लिपि का विकास किया, तो ये बिल्कुल सही है, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन जो सेकंड दिया हुआ है, रामदास ने रामदासपुर नामक नगर बसाया जिसके लिए जमीन शाहजहां ने प्रदान किया, तो ये ये भी सही है कि रामदास ने रामदासपुर का नगर बसाया जिसे अभी वर्तमान में अमृतसर के नाम से जाना जाता है, मगर जमीन उसके लिए शाहजहां ने नहीं दिया था, तो ऑप्शन दो गलत हो जाएगा। तो यहाँ पूछा कौन सा सही नहीं है, तो केवल दो सही नहीं है। क्लियर है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके एग्जाम्स में इसी लेवल के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और अगला क्वेश्चन रहेगा आपका होमवर्क क्वेश्चन रहेगा, ये आपको बताना है क्या होगा। दो कथन दिया गया है और इस कथन में कौन सा सही है ये आपको बताना है। तो पहले तो आप लोग ये कथन नोट कर लेना और ये आपका होमवर्क क्वेश्चन है और इसको जरूर मुझे बताना नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर बारह क्या है कि निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही नहीं है आपको बताना है। तो कथन पढ़ेंगे पहले, चलिए बताइए सही नहीं है ये पूछा गया। पहला देखो, हमारी राजनीतिक तथा प्रशासनिक व्यवस्था की मुख्य कार्यकारी अधिकारी मंत्री परिषद होती है। ये बिल्कुल सही है। हमारे जितने भी पॉलिटिकल हैं और प्रशासनिक व्यवस्थाएं हैं उनके मुख्य जो कार्यकारी अधिकारी माने जाते हैं वो मंत्री परिषद को माना जाता है, ठीक है। मंत्री परिषद का हेड कौन होता है? हमारे देश के प्रधानमंत्री होता है। क्लियर है। दूसरा जो बोला कि राष्ट्रपति केवल प्रधानमंत्री के परामर्श के अनुसार ही कार्य करेगा, यह कथन गलत है। राष्ट्रपति परामर्श ले सकता है किसी सिचुएशन में प्रधानमंत्री से, मगर सिर्फ उन्हीं के परामर्श पर कार्य करेगा, ये सही नहीं है। तो ऑप्शन दो यहाँ पर राइट हो जाएगा, क्योंकि पूछा गया कि कौन सा सही नहीं है। क्लियर है। बहुत ही एक एक चीज़ को आपको ध्यान से पढ़ना है और UPSI में इस लेवल के क्वेश्चन आपके एग्जाम में जरूर पूछा जाएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे। निम्नलिखित युग्म में से कौन सा एक भारतीय षड दर्शन का भाग नहीं है? बताइए, षड दर्शन का भाग नहीं है कौन सा? Right answer option number A होगा, मीमांसा और वेदांत जो है ये षड दर्शन का भाग नहीं है, ठीक है। चलिए बाकी सब यहाँ पे षड दर्शन के भाग हैं। अगला क्वेश्चन देख लेंगे। दक्षिण भारत में तोक्कोलम का युद्ध किस किस के मध्य हुआ था? तोक्कोलम का युद्ध, चलिए तो दक्षिण भारत की जो लड़ाई थी ये ये हुई थी चोल और राष्ट्रकूट के बीच में, ठीक है, और जिसके जिसका नाम जो है तोक्कोलम के युद्ध के नाम से जाना जाता है, ठीक है। इंपॉर्टेंट है, चोल और राष्ट्रकूट में हुआ था दक्षिण भारत के युद्ध, ठीक है। चलिए देव समाज के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना आपको। पहले दो कथन देखेंगे, उसके बाद कौन सा सही है आपको बताएंगे। देव समाज के बारे में है ये, बताइए। चलिए सबसे पहला देखेंगे, इस समाज की स्थापना अठारह सौ सतासी ईस्वी में हुई थी। तो देव समाज जो है, अगर आपको पता होगा, हिस्ट्री पढ़े होंगे, तो इसकी स्थापना जो अठारह सौ सतासी में हुई थी, यह पहला कथन जो है बिल्कुल सही है। और इस समाज के उपदेशों को देवशास्त्र नामक पुस्तक में संकलित किया गया है। तो देव समाज से देवशास्त्र आया था, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है और ये दोनों कथन ही सही है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। एक और दो दोनों ही कथन सही है देव समाज के बारे में। क्लियर है। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना आपको दो कथन दिया गया है। शेरशाह सूरी ने सड़क आजम का निर्माण कराया है था, इसे लॉर्ड डलहौजी ने जीटी रोड कहा। ठीक है, तो इसमें क्या क्या सही होगा ये आपको बताना है, सही पूछा गया है। तो देखो यहाँ पे शेरशाह सूरी ने सड़क आजम का निर्माण कराया था जिसे लॉर्ड डलहौजी ने जीटी रोड कहा था, ये गलत है। ठीक है, दूसरा जो है शेरशाह ने सर्वप्रथम चांदी का सिक्का चला था, ये बिल्कुल सही है कि सबसे प्रथम जो है चांदी का सिक्का किसके द्वारा चलाया गया था, तो शेरशाह द्वारा चलाया गया था। तो कौन सा सही है? ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, केवल दो सही होगा यहाँ पे। ठीक है, अगला क्वेश्चन बताएंगे, क्वेश्चन नंबर सत्रह। सारगैसो नामक जड़ विहीन घास पाई जाती है, ज्योग्राफी का क्वेश्चन है, बताइए कहाँ पाई जाती है? बहुत बढ़िया, right answer option number C हो जाएगा, उत्तरी अटलांटिक महासागर में। दोस्तों बार बार आपको बता रहा हूँ कि अगर आपको इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन दिया गया वो ज्वाइन कर सकते हैं, या फिर आप हमारा व्हाट्सअप स्टडी ग्रुप का नंबर भी दिया है nine seven four eight zero five eight one four eight, ये हमारा व्हाट्सअप स्टडी ग्रुप का नंबर है, इस पर आप मैसेज करके ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, और रोज़ दोपहर जो है ये आपका रिविजन टेस्ट हो रहा है UPSI, साथ ही साथ लेखपाल और कांस्टेबल का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बनेगा। रोज़ दोपहर बारह बजे आप ज्वाइन करके टेस्ट लगा सकते हैं। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, मूल उद्योग के सूचकांक यानी index of eight core industries में निम्नलिखित में से किसको सर्वाधिक महत्व दिया गया है? बताइए क्या होगा इसका आंसर। सबसे ज़्यादा महत्व किसको दिया गया है? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, विद्युत उत्पादन को सबसे ज़्यादा। आपको पता होगा कि अभी सारे कंपनियां जो हैं इलेक्ट्रिकल व्हीकल के ऊपर रिसर्च कर रही हैं और उनको लाने के लिए मार्केट में प्रयास कर रही हैं, इसलिए यहाँ पे विद्युत उत्पादन इलेक्ट्रिसिटी का ज़्यादा उपयोग होता है, इलेक्ट्रिसिटी के लिए हम लोग ज़्यादा प्रयत्न कर रहे हैं, इसलिए ज़्यादा महत्व इसको दिया गया है। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, नाम रखना है आपको सूचकांक का कि index of eight core industries. ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट। अगला क्वेश्चन, हाल ही में भारत सरकार द्वारा उत्तम एवं ऐप लॉन्च किया गया है या संबंधित है किससे? उत्तम ऐप किससे लॉन्च किया गया है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ऐसे क्वेश्चन आपको रिवीजन करने के लिए मिलते जाएंगे। चलिए बताइए क्या हो जाएगा इसका आंसर? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, कोयल, कोयले की गुणवत्ता की निगरानी रखने के लिए ये ऐप लॉन्च किया गया, उत्तम ऐप। क्लियर है? चलिए, सिजदा एवं पैबोस की प्रथा निम्नलिखित में से किस मुगल शासक ने समाप्त की थी? बताइए, सिजदा एवं पैबोस की प्रथा निम्नलिखित में से किस मुगल शासक ने समाप्त की थी? Correct answer option number A हो जाएगा, शाहजहां ने यह समाप्त की थी। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? जो गलत है वो आपको बताना है। बहुत बढ़िया, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। रामगंगा परियोजना जो है ये टोंस नदी से यहाँ पे लिखा गया है, जो कि यह गलत है। ठीक है, तो टोंस नदी पर यह नहीं होगी। क्लियर है? तो ऑप्शन ए जो इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए सुमेलित करना आपको सूची वन सूची दो से, बताइए क्या होगा इसका आंसर।
चलिए, तो अगर हम लोग सबसे पहले ये चीज़ देख लेते हैं, ऑप्शन ए की बात करें, ए की कालाजार, तो कालाजार को लिस्टमैनिया बोलते हैं। अगर आपको ये पता होगा तो सारे के सारे आंसर आपको बन जाएंगे, ठीक है। और पेंची जो क्या है, एंटामोइबा हिस्टोलो, हिस, हिस्टोलिटिका को इसके नाम से जानते हैं, उसका बीमारी का नाम है, क्लियर है। तो ऑप्शन आप देख सकते हैं हम लोग, तो यहाँ पे ऑप्शन सी हो जाएगा तीन एक चार दो, ठीक है, क्लियर है, बहुत इंपॉर्टेंट। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है आपको बताना है, सुमेलित नहीं है, बताइए। चलिए, सुमेलित नहीं है, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी सुमेलित हैं, ठीक है, सभी सुमेलित हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं जेरोफाइट किसको बोलते हैं, मेसोफाइट किसको बोलते हैं, हेलोफाइट किसको बोलते हैं, ठीक है। चलिए, निम्न ब्रिटिश व्यक्तियों में से किसने स्वीकार किया था कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह एक राष्ट्रीय विद्रोह था? कौन था वो ब्रिटिश व्यक्ति? बहुत बढ़िया, ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, बेंजामिन डिजराइली जो है, इन्होंने माना था कि जो अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह होता वो राष्ट्रीय विद्रोह हुआ था, ठीक है। निम्नलिखित में से किसने सर्वप्रथम भारत में एक पृथक मुस्लिम राज्य का प्रस्ताव रखा था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान देना। पहले क्या लिखा हुआ है, भारत में पृथक मुस्लिम राज्य बोला गया यहाँ पे, ठीक है, पूर्ण स्वराज की मांग नहीं की गई है यहाँ पे। भारत में पृथक मुस्लिम राज्य की का प्रस्ताव रखा था किसने? बहुत बढ़िया, और इसका right answer option number D, Mohammad Iqbal. Date पूछ लिया जाता है तो सबसे पहले इन्होंने 1930 में यह प्रस्ताव रखा था, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, राष्ट्रीय हॉर्टिकल्चर मिशन किस पंचवर्षीय योजना में आरंभ किया गया था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम्स के लिए, क्वेश्चन नंबर है ये 26, बताइए क्या होगा इसका आंसर? ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो राष्ट्रीय हॉर्टिकल्चर मिशन जो था वह ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में आरंभ किया गया था। अब ये ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना जो थी वो थी 2007 से 2012 तक। ये डेट भी आपका ईयर भी पूछा जा सकता है एग्जाम में। नेक्स्ट देखेंगे, भारत में स्थानांतरित कृषि मध्य प्रदेश में किस नाम से जानी जाती है? बताइए। क्वेश्चन नंबर हो गया twenty seven, right answer option number A, Podu या पेड़ा के नाम के नाम से जानी जाती है स्थानांतरित कृषि। क्लियर। नेक्स्ट, पश्चिम बंगाल में शरद ऋतु की चावल फसल को किस नाम से जानते हैं? बताइए। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, अहू के नाम से जाना जाता है, ठीक है। शरद ऋतु में जो चावल की फसल की जाती है उसको अहू के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट, भारत में जनजातियों के निर्धारण का क्या आधार है?
शेड्यूल्ड ट्राइब जो होती हैं, बताइए क्या होगा इसका आंसर। चलो बहुत बढ़िया, राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, सांस्कृतिक विशेषीकरण और विभिन्न आवास हैं, मतलब कहाँ रहते हैं, किस हिसाब से रहते हैं और उनका संस्कार क्या है, उसके हिसाब से स्पेशलाइज्ड विषय में जनजातियों का जो निर्धारण किया जाता है। अब देखिए क्वेश्चन बनता है यहाँ पे आपको पॉलिटी एग्जाम के लिए, UPSI कांस्टेबल और लेखपाल के लिए, कि जो भारत में हमारे संविधान में जनजाति है उन कौन से आ, कौन से अनुच्छेद में आते हैं और कौन से जो है आपके शेड्यूल्स में आते हैं, ठीक है। तो शेड्यूल जो हो जाएगा वो फाइव हो जाएगा, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एस सी एस टी जो आते हैं किसमें है, फाइव में आते हैं। नेक्स्ट, ग्रामीण बैंकों पर कार्यकारी समूह की सिफारिशों के फलस्वरूप शुरू में पाँच ग्रामीण प्रादेशिक बैंक स्थापित किए गए थे, वो कौन से वर्ष थे बताइए। इसका लास्ट, आज का लास्ट क्वेश्चन है और ऑप्शन नंबर सी इसका 1975 में ग्रामीण प्रादेशिक बैंक जो स्थापित किए गए थे वर्ष 1975 में। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये था आज का आपका revision test one. Next revision test भी होगा, रोज दोपहर 12 बजे क्लासेज होंगी UPSI लेखपाल और कांस्टेबल के लिए, और सिर्फ वही क्वेश्चन यहाँ पे कराए जाएँगे जो कि इंपॉर्टेंट है और आपके एग्जाम्स में 100% क्वेश्चन पूछने की जो है यहाँ से संभावनाएं होंगी। वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें और जो लोग चैनल पर नए हैं और भी वीडियो चाहते हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें हमारे चैनल को। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you again for watching this video.